नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Pratima's unique diary में। दोस्तों, इस वीडियो में आपको दो उपाय बताने वाले हैं जो कि माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए, धन संबंधी समस्याओं के लिए, धन प्राप्ति के लिए है और दूसरी चीज़ है मनोकामना के लिए है। दूसरा उपाय है आपका, दो उपाय आपको बताने वाले हैं। शुक्रवार का दिन आपको ये उपाय करने हैं और इस बार तो कल शुक्रवार के दिन सात सप्तमी तिथि भी पड़ रही है, तो संतान की उन्नति तरक्की के लिए भी आप ये उपाय करते हैं। जैसे उनकी भी लक्ष्मी प्राप्ति के लिए उन्नति हो, तरक्की हो, उसके लिए भी आपको ये उपाय ज़रूर करना चाहिए। दो उपाय बताएंगे आपको इस वीडियो में। दोस्तों, सदाबहार के फूल को आप सभी लोग जानते भी हैं, पहचानते भी हैं, बहुत आसानी से मिल जाता है हर जगह पर, कहीं भी इधर लगे रहते हैं, नहीं तो लोग गमलों में भी लगाते हैं सदाबहार के। इस तरह से जैसे स्क्रीन पे आपको दिख रहे हैं, दो रंग में आते हैं ये, कि इस तरह से गुलाबी भी दिखता है आपको और ये सफ़ेद रंग में भी खिलते हैं। दो तरह से सदाबहार का फूल आपका खिलता है। इसी फूलों से, सदाबहार के फूलों से ही आपको दोनों उपाय करने हैं और माता लक्ष्मी को साथ साथ में भोलेनाथ को भी आपको प्रसन्न करना है दोनों उपायों में सदाबहार के फूल से ही। आ जाते हैं दोस्तों अपने सबसे पहले उपाय पर। पहला उपाय जो है वो माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए है, लक्ष्मी प्राप्ति के लिए है, धन संबंधी समस्याओं के लिए है, कर्ज मुक्ति है, धन का कोई भी कष्ट आपके घर में धन का आगमन बना रहे, माता लक्ष्मी का स्थायी वास हो, जिसे कहते हैं अगर पैसा टिकता नहीं है तब आपको ये उपाय करना है कि जिससे माता लक्ष्मी का आपके घर में स्थायी वास हो जाए। इसके लिए लेने होंगे आपको सदाबहार, जो सफ़ेद वाले सदाबहार का आपको यहाँ पर यूज़ करना है। सदाबहार के फूल लेने हैं, कितने लेने हैं, या तो आप इक्कीस लीजिएगा या तो आप सत्ताईस लीजिएगा, काउंटिंग ध्यान रखिएगा गिन करके। इक्कीस मिले इक्कीस ले लीजिए, सत्ताईस होता है तो सत्ताईस ले लीजिए और सफ़ेद वाले फूल लेने हैं आपको, ये भी आपको ध्यान रखना है। अब आप मान लीजिए इक्कीस लिए हैं या सत्ताईस, जितने भी आपको मिल पाए हैं उतने फूलों की आपको मौली जो होती है, मौली से आपको लपेट के माला बना लेनी है, ठीक है। एक जैसे एक में डंडी में लपेटिए, दूसरी डंडी में, इस तरह से लपेट के आपको माला बना लेनी है फूलों की। नहीं तो आप फिर जैसे एक के अंदर एक डाल के वैसे आपको माला बना लेना है। सफ़ेद फूलों की माला का आपको इस्तेमाल ज़रूरत लगने वाली है सदाबहार के। एक ये हो गया। दूसरा सामान जो हमको चाहिए वो है एक लाल कपड़ा, छोटा कपड़ा ही चाहिए, वो बहुत बड़ा सा नहीं चाहिए हमको, छोटा कपड़ा ही एक ले लीजिएगा। इसके साथ ही चाहिए हमको थोड़ी सी चुटकी भर हल्दी चाहिए होगी और उतना ही छो चुटकी भर आपको कुमकुम चाहिए होगा, ठीक है। कुमकुम या सिंदूर जो भी आपको मिल जाए ले लीजिएगा, कुमकुम ले लीजिएगा वैसे तो, ठीक है। और साथ ही साथ चावल, चावल कितने, अगर आपको इक्कीस फूल मिले हैं तो इक्कीस चावल के दाने लगेंगे, सत्ताईस फूल मिले हैं तो आपको सत्ताईस चावल के दाने लेने हैं, ठीक है। ध्यान ये दीजिएगा कि आपके चावल के दाने पूरे होने चाहिए, खंडित नहीं होने चाहिए, समूचे चावल आते हैं उस तरह से आपको चावल लेना है।
और इसके साथ नेक्स्ट आपको चाहिए वो है आ, लंबी बाती का दिया। कैसा? घी का दिया जलाइएगा और लंबी बाती का। माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए जब भी उपाय करते हैं तो लंबी बाती का दिया यूज़ करते हैं, तो एक लंबी बाती का दिया भी आपको चाहिए होगा। अब ये उपाय आपको शुक्रवार के दिन ही करना है और सूर्यास्त के बाद अर्थात रात्रि के समय आपको ये उपाय करना है। आ, कभी भी कर सकते हैं शाम के बाद वैसे तो, लेकिन अगर आठ नौ बजे के करीब ये उपाय करते हैं, आठ बजे के करीब, तो ये उपाय लाभप्रद होता है, ज़्यादा लाभ करता है, क्योंकि माता लक्ष्मी कहते हैं शाम को हमारे घरों में आती हैं, इसलिए शाम के समय ही ये उपाय कर किया जाता है। और अगर रात्रि का समय हो आठ नौ बजे के करीब का, उस समय ज़्यादा उचित होगा। ठीक है, आपके घर में या आपके घर के मंदिर में कहीं पर भी पूजा पाठ जहाँ पर आप करते हैं वहाँ पर माता लक्ष्मी की जो फोटो होगी वहाँ पर आपको ये उपाय करना है। सबसे पहले आप बैठ जाइए, उसके बाद एक लाल कपड़ा आप वहाँ पर बिछा दीजिएगा, जो लाल कपड़ा आपके पास है थोड़ा सा छोटा सा वो बिछा दीजिएगा। सबसे पहले जो दीपक आपने लिया हुआ है उस दीपक को आपको जला देना है। ठीक है, इसके बाद दीपक आपको जलाकर लंबी बत्ती का रख देना है। जलाने के बाद आपको 21 फूल की माला है तो 21 बार आपको महालक्ष्मी के किसी भी मंत्र का जप करना है। जो मंत्र आपको आता हो वो कर दीजिएगा। ठीक है, सत्ताईस है तो सत्ताईस बार मंत्र का जप करिएगा। ध्यान, अगर आपको कोई मंत्र ध्यान में नहीं आ रहा है तो ओम महालक्ष्मी नमः सबसे आसान मंत्र है, इसी का आपको इक्कीस बार जप कर लीजिएगा। ठीक है, जप करने के बाद अब आपने जो फूलों की माला ली है वो माता महालक्ष्मी को समर्पित करनी है, चढ़ा देनी है। जप करने के बाद फूलों की माला समर्पित कर दिया है। अब जो आपने हल्दी और कुमकुम का माता को टीका करना है, लगा देना है। हल्दी का भी तिलक लगा दीजिए और कुमकुम का भी माता को टीका लगा दीजिएगा। अब जो आपने लाल कपड़ा लिया है उसमें उसमें भी आपको लगाना है, बनाना है हल्दी से स्वास्तिक, बीच में हल्दी से स्वास्तिक बना दीजिएगा। साथ ही साथ कुमकुम से भी आपको उसमें बिंदी रख दीजिए, चाहे स्वास्तिक ही बना दीजिए। ठीक है, बीच में ही दोनों से आपको उस कपड़े पर आपको स्वास्तिक बना देना है। उसके बाद चावल के दाने इक्कीस माला है तो इक्कीस चावल के दाने रख दीजिएगा, और अगर सत्ताईस है तो सत्ताईस चावल के दाने उस लाल कपड़े में आपको रख देना है, ध्यान दीजिएगा। ठीक है, ये चीज़ रखनी। उसके बाद आप चाहें तो लक्ष्मी स्तोत्र का पाठ कर सकते हैं, लक्ष्मी चालीसा का पाठ कर लीजिएगा, कोई भी एक चीज़ का। ठीक है, अब जो आपने फूलों की माला ली हुई थी उसको भी उसी लाल कपड़े में आपको जहाँ स्वास्तिक है स्वास्तिक के ऊपर रख देना है। ठीक है, अभी क्या क्या सामान आपके स्वास्तिक में हो गया, लाल और पीला आपने कुमकुम जो लगा दिया है, साथ ही साथ चावल रख दिए हैं, और जो फूलों की माला आपने सदाबहार की सफ़ेद रंग की ली है वो भी इस पोटली में रख लीजिए। पोटली को आप बंद कर लीजिए, पोटली जैसा उसको अच्छे से बना लेना है कपड़े को। और उसके बाद महालक्ष्मी से अपनी मनोकामना कहनी है कि आपका स्थायी वास बना रहे, घर में माता लक्ष्मी का आगमन बना रहे, लक्ष्मी की प्राप्ति हो, इस तरह से कहते हुए फिर वो पूजा आपको समाप्त कर देना है उपाय की। और उसको जहां आप धन रखते हैं वहां पर आपको ले जाके रख देना है, चाहे तिजोरी में अगर आप अपनी दुकान के लिए व्यापार करते हैं वहां के लिए कर रहे हैं तो वहां पर आपको ये ले जाके रख देना है। ठीक है, ये उपाय आपको शाम को करना है, इस बात का ध्यान रखना है आपको। और पूरे कितने दिन तक, 5 शुक्रवार तक आपको ये उपाय करने हैं। एक शुक्रवार ही नहीं, 5 शुक्रवार आपको लगातार ये उपाय करना है। जिस शुक्रवार से भी आप शुरू करेंगे, आगे के 5 शुक्रवार ये उपाय कर लीजिएगा। कोई मुश्किल काम नहीं है, घर पर ही आपको ये उपाय करना है। 5 तक कर लीजिएगा और पांचों बार आपको अलग-अलग पोटली नहीं बनानी है, इसका ध्यान देना है। जो पहले दिन आपने पोटली बनाई है लाल कपड़े की, वही पोटली में आपको हर दिन फूलों की माला आपको नई लेनी पड़ेगी और साथ ही साथ चावल भी नए लेने पड़ेंगे। पूजा करने के बाद, इस तरह से उपाय करने के बाद आप चावल और फूलों की माला उसी पोटली में आपको रख देना है। 5 फूलों की माला इस तरह से इकट्ठा हो जाएगी और उसी तरह से चावल के दाने उसमें इकट्ठा हो जाएंगे, ठीक है। अब आप क्या करेंगे, जो आखिरी शुक्रवार आएगा यानी पांचवा शुक्रवार जब आएगा, तब आपको क्या करना है, आपके घर में जहाँ पर मिट्टी, मतलब उस दिन भी आप रख दीजिएगा, उसके बाद नेक्स्ट डे अगले दिन जब हाँ आपके घर में मिट्टी हो वहाँ पर आपको, या मिट्टी अगर घर में सब जगह फर्श है, गमले होंगे, गमलों में आपको क्या करना है, चावल और वो फूलों की माला निकाल करके पोटली से आपको उसमें लगा गाड़ देनी है, डाल देना है, उस पौधों में या मिट्टी में डाल देना है, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, कपड़े को मत डालिएगा, कपड़ा तो आप धुल कर रख दीजिएगा, किसी बाहर प्रवाहित कर दीजिएगा, दान कर दीजिएगा, ठीक है, पेड़ के नीचे रख दीजिएगा। लेकिन पोटली जो आपका चावल है और फूलों की माला है वो आपको मिट्टी में दबा देना है, चाहे मिट्टी में चाहे गमले में आप दबा दीजिएगा, ठीक है। ये उपाय 5 दिन आपको करना है। तो दोस्तों आसान सा उपाय था, घर पर ही करना है, कहीं नहीं जाना है। ये उपाय सिर्फ और सिर्फ शुक्रवार के दिन करना है। धन संपत्ति का अचूक उपाय है माता लक्ष्मी के लिए, गुप्त उपाय है, ज़रूर करके देखिए। अब आते हैं अपने दूसरे उपाय पर। दूसरा उपाय जो है वो मनोकामना पूर्ति के लिए है। आपकी कैसी भी मनोकामना है, इच्छा है, अधूरी है, चाहते हैं, मन चाहे जीवन साथी के लिए चाहे कर रहे हैं, संतान प्राप्ति के लिए कर रहे हैं, संतान की तरक्की के लिए कर रहे हैं, धन संबंधी कष्ट है क्या, या फिर नौकरी चाहते हैं, करियर में तरक्की चाहते हैं, कैसा भी मतलब आपका मनोकामना है, ये मनोकामना पूर्ति के लिए आपको ये उपाय करना है। इसके लिए लेना क्या होगा आपको, अगेन सदाबहार का फूल लेना होगा और इस बार आपको गुलाबी वाले जो सदाबहार होते हैं वो वाले सदाबहार लेने हैं। और कितने लेने हैं, 9। संख्या ध्यान रखिएगा, इस बार आपको गुलाबी वाले सदाबहार लेने हैं और 9 सदाबहार आपको लेने हैं। ये उपाय आपको करना है शुक्र सोमवार के दिन। ध्यान दीजिएगा, ये शुक्रवार के दिन नहीं, ये सोमवार के दिन आपको ये उपाय करना है। आपने फूल ले लिए 9 सदाबहार के गुलाबी वाले, साथ ही साथ तांबे के लोटे में एक लोटा शुद्ध जल ले लीजिएगा, ठीक है। ये उपाय आपको स्नान करके सुबह के समय करना है, शाम के समय नहीं, सुबह के समय करना है और साथ ही साथ में सोमवार के दिन करना है ये, ठीक है। ये दोनों सामान लेकर के 9 फूल और साथ ही साथ तांबे के लोटे में शुद्ध जल लेकर के आपको चले जाना है शिव मंदिर, शिवलिंग के पास में, जो भी आपके घर के आसपास शिवालय है, वहाँ पहुंचकर आप क्या करेंगे, उत्तर दिशा की तरफ मुख करके खड़े हो जाइएगा। एक लोटा जल जो है वो शिवलिंग के ऊपर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम कहते हुए चढ़ा दीजिए और उसके साथ ही जो आपने सदाबहार का फूल लिया है वो भी एक एक करके श्री शिवाय नमस्तुभ्यम ओम नमः शिवाय कहते हुए कह के आपको चढ़ा देना है। और उसके बाद आपकी जो भी मनोकामना इच्छा है वो भोलेनाथ से आपको अपनी मनोकामना इच्छा कह देनी है। सोमवार के दिन सुबह के समय आपको ये उपाय करना है। अब भोले बाबा आपकी परेशानी समस्या जरूर सुनेंगे, आपकी मनोकामना की पूर्ति ज़रूर होगी।
तो दोस्तों इस वीडियो में आपको दो उपाय बताए हैं, एक महालक्ष्मी प्राप्ति का अचूक उपाय है, गुप्त उपाय है, दूसरा दूसरा मनोकामना पूर्ति के लिए उपाय है। जो उपाय आपको लगता है आपको करना चाहिए वो उपाय आप करके ज़रूर देखिएगा। आप सभी को संतान सप्तमी की शुभकामनाएं, साथ ही साथ भगवान भोलेनाथ की, माता लक्ष्मी की कृपा आप पर, आपके परिवार पर सदैव बनी रहे। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।